हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको नेट का पेप्लम टॉप की कटिंग और सिलाई बताऊंगी, जिसके लिए मैंने सवा मीटर तो ये अस्तर लिया है और सवा मीटर ही मैंने अपना नेट लिया है। सबसे पहले हम इसको ऐसे फोल्ड करके इसमें से टॉप पार्ट की कटिंग कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से हम इसे फोल्ड करके और जितना हमें कपड़ा चाहिए उतने को हम फोल्ड करके और अलग कर लेते हैं इससे। तो देखिए हमने इसको बिछा लिया है और चौड़ाई में हमने ये ग्यारह इंच लिया है चार फोल्ड में करके, और उसके बाद जो इसकी लंबाई होगी वहाँ से हम इसे पंद्रह इंच लेंगे और यहाँ से निशान लगा के और एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर देंगे यहाँ से वहाँ तक। तो देखिए हमने पूरा कपड़ा कट कर लिया है। इस कपड़े को हम यहाँ से अलग कर देते हैं क्योंकि उसमें से हम नीचे का घेरा बनाएंगे। अब यहाँ पे हम ड्राफ्टिंग कर लेते हैं सबसे। तो देखिए मैं यहाँ से गले की चौड़ाई ले रही हूँ चार इंच, बॉट नेक बनेगा सात इंच अपना तीरा ले रही हूँ। अब यहाँ से हम आर्म होल लेंगे सात इंच पे, स्लीवलेस होगा। और देखिए गला आप छोटा रखना चाहती हैं छोटा भी रख सकती हैं, लेकिन मैं बॉट नेक बनाऊंगी। यहाँ पे बॉट नेक की चौड़ाई चार इंच होगी और चार इंच इसकी लंबाई होगी। चार बाई चार का हमारा ये पीस होगा। अब यहाँ से हम ऐसे बॉट नेक की शेप दे लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हम कमर का चौथा हिस्सा और प्लस एक इंच तो इतना लेके बस इसकी कटिंग कर देंगे। दोनों पार्ट एक साथ निकल जाएंगे, बैक और फ्रंट हमारे। ठीक है, अब ऐसे ही हम इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ से हमने ऐसे ही कट ऐसे ही कटिंग कर लेनी है। बैक पार्ट को पहले कट करेंगे। ये बैक पार्ट हो गया। अब यहाँ से हाफ इंच का तीरा हम डाउन कर देंगे आर्म होल वाली साइड से। अब बॉट नेक की भी कटिंग कर लेते हैं और ये गले दोनों में सेम रहेंगे, मतलब बैक को भी और फ्रंट को भी। देखिए हमने ये कटिंग कर ली है, आप देख सकती हैं बहुत अच्छे तरीके से हमारा जो अस्तर वाला फैब्रिक है वो कट के तैयार हो गया है। अभी नेट को बिछा लेते हैं। पहले हम इसमें से घेरा निकाल लेंगे बाकी के कपड़े में से, फिर उसके बाद ही हम निकालेंगे अपना नेट में से। अब देखिए हमने इसको ऐसे फोल्ड कर लेना है चार फोल्ड में। ये हमने चार फोल्ड में फोल्ड कर लिया। अब ये देखिए हमने इस तरीके से किया है। अब यहाँ से हम इसको रख लेंगे, ये चार फोल्ड में है। ठीक है, अब चार फोल्ड में ही हम इसको कर लेंगे अपने टॉप पार्ट को, क्योंकि वो चार फोल्ड में है तो ये भी चार फोल्ड में ही होना चाहिए। अब ऐसे गोलाई दे लेंगे और एक बार इसे मेजर कर लेंगे। ये चार इंच पे है तो इस पूरा चार इंच पे ही होना चाहिए, उससे ज़्यादा कम नहीं होना चाहिए। अब यहाँ से जितनी भी आप लेंथ लेना चाहती हैं उस हिसाब से लेंथ ले सकती हैं इसकी। देखिए जैसे कि यहाँ से हमारी जो इसकी लेंथ होगी वो हम बारह इंच ले रहे हैं यहाँ से, और ऐसे पूरे में ऐसे ड्राफ्टिंग कर लेंगे।
इस तरीके से। ये पेप्लम टॉप होते हैं, वो शॉर्ट में ही होते हैं। अगर आप इसे थोड़ा सा और मैं इससे करीबन आधा इंच एक्स्ट्रा कट कर रही हूँ क्योंकि उतने मैं इसे मोड़ूँगी। तो हमने इतना कट कर लेना है, बाकी के फैब्रिक को हम बचा देंगे। यहाँ से ये पार्ट भी। तो देखिए खोलेंगे तो इसको ये कितना बड़ा हो जाएगा। अगर आपको थोड़ा बहुत छोटा लगे, एक साइड से ओपन कर लेंगे, छोटा लगे तो इसे बाद में आप और थोड़ा सा बढ़ा सकती हैं। तो हमने ऐसे कटिंग कर ली है देखिए इसकी। और अब हम क्या करेंगे कि यहाँ से इसको ऐसे रख के देखेंगे तो एकदम बराबर है हमारा। थोड़ा बहुत और जैसे आपको कम लगे तो थोड़ी सी चौड़ाई और बढ़ा लें इसकी। अब हम यहाँ से भी इसकी कटिंग कर लेंगे तरीके से नेट को रख के और अपना ये वाला पार्ट रख के इसकी कटिंग करेंगे। अब देखिए इसको जो हमारा नेट है इसको इससे करीबन दो इंच बड़ा कट करेंगे। ऐसे कट कर दिया है हमने, रख लिया इसको और इससे करीबन दो इंच हम बड़ा कट कर रहे हैं, ध्यान रखें आप। ये देखिए यहाँ से अब इसको अलग कर लेते हैं। यहाँ से ये हमारे हो गए अलग पार्ट। इस तरीके से आप देख सकती हैं ये दोनों पार्ट ओपन हो गए। अब हम इनकी सिलाई कर लेते हैं। पहले अस्तर रखेंगे, फिर नेट रखेंगे और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। और बीच में हम इसमें बटन भी लगाएंगे, उसके लिए हम बटन पट्टी के लिए अलग से एक कपड़ा लगाएंगे। तो देखिए मैं बिल्कुल गले के ऊपर ऐसे सिलाई लगा रही हूँ उल्टी साइड को, और फिर इसे सीधी साइड को पलट देंगे हम। हमने इसको उल्टी साइड से रखा है, सीधी साइड से रखा है, उल्टी साइड को पलट देंगे, सॉरी, क्योंकि हम इसे गले को ऐसे ही बना रहे हैं बिना बुकरम के, बिना पट्टी के ही। तो यहाँ से हमने सिलाई लगा ली है। अब छोटे छोटे इसमें कट लगाएंगे सिलाई से अलग इस तरीके से, और अब इसको बाद इसको पलट देंगे उल्टी साइड को। अब हमने अस्तर को पलट दिया है, ये हमारा सीधा आ गया है। अब हम एक सिलाई गले के ऊपर भी लगा लेंगे, बिल्कुल बराबर करके पूरे गले के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। तो देखिए गले को हमने तैयार कर लिया है। अब साइडों से और नीचे से तैयार कर लेंगे। तो मैंने बिल्कुल अच्छे से तैयार कर लिया। अब इसका सेंटर कर लेंगे मोड़ के, फ्रंट पार्ट है ये, ध्यान रखें आप। हमने देख लिया सेंटर कर लिया है बिल्कुल, और बीच में एक डार्क निशान लगा लेंगे। ये निशान लग गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम पट्टी लगाएंगे। तो देखिए मैंने ये एक पट्टी बना ली है और उसको सीधा कर लिया है। इसकी चौड़ाई मेरी पट्टी की करीबन सवा इंच है और बीच में से सिलाई लगा देंगे। मतलब मैंने सिल के उसको सीधा कर लिया था, जैसे हम डोरी बनाते हैं।
और नीचे तक लगाएंगे। अब यहाँ पे हमारी इस तरीके से बटन आ जाएंगे। देखिए पूरे में हम बाद में लगाएंगे, पहले हम इसको तैयार कर लेते हैं। और सिलाई सिर्फ सेंटर में ही होनी चाहिए और कहीं नहीं लगानी है। अब हमारा जो घेरा वाला पार्ट है उसको सिल लेंगे कमर वाली साइड से, पहले यहाँ से सिलेंगे। अब देखिए मैंने सिल लिया है। अभी हमें क्या करना है, जो हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया था उसके लिए बताती हूँ। ये देखिए अब इसको हमने ऐसे उल्टा कर लिया है और अब सिलाई लगा देंगे। उल्टी साइड से लगा रहे हैं सिलाई, ये देखिए ऐसे। अब उल्टी साइड से सिलाई लगाने के बाद इसको पलट देंगे तो इसका एक नीचे से अच्छा सा लुक आएगा। ये देखिए मैं आपको अभी दिखाती हूँ, थोड़ा सा इसमें से जो हमारा नेट है वो दिखेगा तो वो बहुत अच्छा लुक आएगा इसका, और नीचे से हमें मोड़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो इसी से सेट हो जाएगा। तो देखिए हमने पूरा कर दिया है। फिर से हमने इसको सीधा कर लिया है, उल्टी साइड से सिलाई लगाई थी और जो पहली सिलाई लगाई थी वो हमने अपनी सीधी साइड को ही लगाई थी। तो ये फ्रंट पार्ट जोड़ लिया है और बटन भी हमने इस पे लगा लिए हैं। आप देख सकती हैं पूरे बटन लगा लिए हैं, जैसे लगाते हैं दो दो इंच का गैप दे के। अब दोनों का तीरा हमने ज्वाइंट कर लेना है, तीरा ज्वाइंट कर लिया है। अब इसमें हम स्लीव्स में पट्टी लगाएंगे, तिरछी पट्टी कट कर लिए बचे हुए फैब्रिक से, क्योंकि हम इसमें बाजू नहीं लगा रही हैं, स्लीवलेस कुर्ती टॉप है। तो यहाँ से लगा लिया है। अब इसको उल्टी साइड को हम पलट देंगे। देखिए यहाँ से उल्टी साइड को पलट दिया है। अब हम इसको ऐसे पकड़ के यहाँ तक सिलाई लगा देंगे नीचे तक। दोनों साइड को सेम सिलाई लगानी है हमें। और हमारी स्टिचिंग डॉट कॉम के नाम से वेबसाइट है फ्रेंड्स, अगर आप हम हमारी वेबसाइट से कोई भी ड्रेस परचेज़ करना चाहती हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। हमारी कैश ऑन डिलीवरी है, आप खरीद सकती हैं जो भी ड्रेस आपको हमारी पसंद आती है। दूसरी साइड को सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए इस साइड लगा लिया सिलाई और दूसरी साइड अब सीधा कर लिया है। एक बार रख के दिखाती हूँ मैं आपको। अब देखिए ये हमने बेल्ट बनाई है, इस बेल्ट को हमने रख के और ऐसे ही बना लिया है, मतलब कि इसको सेंटर से रखेंगे, जैसे कि हम नाड़ा बनाते हैं उस तरीके से मैंने इसको बना लिया है। और बिल्कुल सेंटर जो हमारी ये सिलाई है इसके ऊपर सिलाई चलानी है। आप चाहें तो इसको ऐसे भी रख सकती हैं और चाहें तो बेल्ट लगा सकती हैं। तो मैं इसे पूरे में घुमा के लेस लगा दूंगी। तो देखिए बनने के बाद में पेप्लम टॉप कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।